तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का दो चैप्टर का क्वेश्चन आंसर कंप्लीट करने वाले हैं। जितना भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन इन दोनों चैप्टर से आप लोगों के बुक में पूछे गए हैं, वो सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट कराने वाली हूँ। तो खैर आप लोग को तो पता ही है, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोनों चैप्टर का सोल्यूशन आज के इस मात्र एक वीडियो में हो रहा है, तो ये तो जाहिर सी बात है कि वीडियो इंपॉर्टेंट होगा ही। तो स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए हर एक पॉइंट को समझते हुए कंप्लीट वीडियो को देखिएगा, ताकि किसी भी तरह का डाउट क्वेश्चन आंसर से रिलेटेड आप लोगों के माइंड में ना रहे। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ, स्टार्ट करने से पहले क्या करना है आप लोगों को तो पता ही होगा, वीडियो को लाइक शेयर जितना ज़्यादा हो सके आप लोग वीडियो को शेयर करें। लाइक तो बस एक ही बार किया जाता है, तो लाइक एक बार करें और जितना ज़्यादा जितना दिल चाहे उतना बार आप लोग शेयर करें। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। So now without any further delay let's go to start. तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है मुख्तसर सवालात से, यानी कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन से। हमेशा की तरह सबसे पहले मुख्तसर सवाल करेंगे, उसके बाद से तवील सवालात यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन, और फिर नेक्स्ट चैप्टर का मुख्तसर और तवील सवालात इसी तरीके से कंप्लीट होगा। तो देखिए मुख्तसर सवालात में सबसे पहला सवाल है कि Maulana आज़ाद की नसर निगारी की खुसूसियत बयान कीजिए। यहाँ पर Maulana आज़ाद की नसर निगारी की खुसूसियत यानी कि विशेषताएँ आप लोगों को बतानी है लिखकर। देखिए जवाब में लिखा गया है, थोड़ा सा यहाँ पर जो है ना टफ लफ्ज़ का यूज़ किया गया है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग टेंशन नहीं लीजिए। आज के इस वीडियो को देखकर मतलब जितना भी क्वेश्चन आंसर मैं आप लोग को करा रही हूँ, एक सारा क्वेश्चन आंसर कंप्लीट कीजिए और बाकी बाद में मैं आप लोगों को आने वाले समय में खुद से लिखा हुआ आंसर जो है ना, खुद से तैयार किया हुआ क्वेश्चन आंसर कराऊंगी, तो उसको आप लोग कंप्लीट कीजिएगा, जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर होगा, ठीक है। और आज के इस वीडियो में जो कुछ भी हम लोग ये क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं, इसको थोड़ा मैं फास्ट ही कराऊंगी क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला सवाल का जवाब लिखा गया है कि Maulana आज़ाद सिर्फ सियासतदान या ख़तीब नहीं थे, उन्होंने मुतअद्दिद तसानीफ़ यादगार छोड़ी। तर्जुमानुल कुरान और गुबार ख़ातिर उनकी ऐसी नसरी तसनीफ़ात हैं जिनकी बुनियाद पर Maulana आज़ाद एक साहब तर्ज नसर नसर निगार तस्लीम किए जाते हैं। उनके ख़ुतूत और मज़ामीन के मुतअद्दिद मजमूए भी शाये हो चुके हैं जो उनकी नसर निगारी के बेहतरीन नमूने हैं। उनके ख़ुतूत की ज़ुबान पर अगर गौर किया जाए तो उसके नसर के नसर की दिलकशी और दिल आवेज़ी हमें अपनी तरफ मुतवज्जह किए बगैर नहीं रहती। अल्फाज सादा हैं जिसमें अरबी अल्फाज व तराकीब से गुरेज़ की उम्दन कोशिश की गई है। यही खूबी Maulana आज़ाद की नसरी खुसूसियत यानी कि विशेषता है। यानी कि अल्फाज अल्फाज जो होता है ना वो सादा होता है, एकदम सिंपल और सादा अल्फाज यूज़ करते हैं मौलाना अबुल कलाम आज़ाद अपने नसर निगारी में, ठीक है। और थोड़ा अरबी अरबी अल्फाज की भी वहाँ पर कोशिश करते हैं कि वो भी डाल दें। तो ये सबसे बड़ी खसूसियत है। आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल है कि Maulana आज़ाद के हयात पर सौ अल्फाज में एक नोट तैयार कीजिए, यानी कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की ज़िंदगी पर आप लोगों को सौ अल्फाज में एक नोट तैयार करना है। देखिए जवाब में लिखा गया है कि Maulana आज़ाद की पैदाइश अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में मक्का मुकर्रमा में हुई, जहां उनके वालिद मौलवी खैरुद्दीन मुदर्रिस थे और आज़ाद का असल नाम मोहिउद्दीन और तारीख़ नाम फ़िरोज़ बख्त था। ये याद रखिएगा, तारीख़ी नाम फ़िरोज़ बख्त और असल नाम मोहिउद्दीन। वह बचपन में ही अपने वालिद के साथ कलकत्ता आ गए। उनका मुस्तकिल क़याम कलकत्ता में ही हो गया, जहाँ इब्तदाई तालीम उन्होंने अपने वालिद से हासिल की। पंद्रह साल की उम्र में उन्होंने घर पर तलबा की एक जमात को दर्स देना शुरू किया, फिर सहाफ़त की तरफ कदम बढ़ाया। यानी कि पंद्रह साल की उम्र से ही ये पढ़ाना स्टार्ट कर दिए थे। लिसानुल सिद्क़ वगैरह जो है ना, इन्होंने अख़बार वगैरह निकाला और फिर सियासत की तरफ कदम बढ़ाया और मरकज़ी मुकाम हासिल किया। तहरीक आज़ादी में बार बार जेल भी गए। मुल्क की आज़ादी के बाद नेहरू काबीना नेहरू काबीना में वज़ीर तालीम बनाए गए। वज़ीर तालीम भी बनाए गए थे, यानी कि शिक्षा मंत्री। वज़ीर तालीम रहते हुए कई इनकलाबी इकदामात किए और ओहदे पर रहते हुए ही फरवरी उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में मुख्तसर अलालत के बाद दाई अजल को लब्बैक कहा और जामा मस्जिद दिल्ली के सामने मदफून हुए। इनकी पैदाइश तो हुई थी अठारह सौ अट्ठासी में और इनका इंतकाल कब हो गया तो देखिए उन्नीस सौ अंठावन लिखा गया है। ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल है कि Maulana आज़ाद ने हिंदुस्तानियों की चाय को सयाल हलवा क्यों कहा है? जवाब में लिखा गया है कि Maulana आज़ाद ने हिंदुस्तानियों की चाय को एक सयाल हलवा इसलिए कहा है कि वह चाय नोशी के मामले में बहुत ही आला ज़ौक़ वाक़ हुए थे। पहली बात तो यह कि वह चाय में दूध नहीं डालते थे, बल्कि सादी चाय पीते थे। दूसरी बात यह कि वह सादी चाय में चीनी बहुत कम डालते थे। हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों के ज़रिए जब चाय का रिवाज हुआ तो उसमें दूध डालने की रिवायत चल पड़ी और चीनी के मकदार भी बढ़ा दी गई। रफ्ता रफ्ता एक तीसरी तब्दीली यह हुई कि चाय में दूध डालने के बजाय दूध में चाय डाला जाने लगा। नतीजा यह निकला कि चाय का असली मकसद जो है ना वो फौत हो गया। इसलिए Maulana आज़ाद ने हिंदुस्तानियों की चाय को सयाल हलवा कहा है, क्योंकि चाय का मतलब होता है सिर्फ उसमें पानी रहे और चाय पत्ती रहे और कुछ ना। लेकिन हिंदुस्तान के लोग क्या करते हैं, चाय में दूध, चीनी, चाय पत्ती, अदरक क्या क्या डालकर उसको एकदम हलवा बना देते हैं। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है कि आज़ाद ने अपनी पसंदीदा चाय की जो खसूसियात बयान की हैं उन्हें इख्तिसार के साथ लिखिए। यानी कि Maulana आज़ाद का जो पसंदीदा चाय है उसकी खसूसियात थोड़ा शॉर्ट कट में लिखना है आप लोगों को। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि Maulana आज़ाद ने चाय के लिए अपनी पसंदीदा खसूसियात जो बयान की हैं वह उस इस वह इस तरह है कि चाय पत्ती खालिस चीनी चाय हो, यानी वह चाय पत्ती जिसकी पैदावार सिर्फ चीन में होती हो। Maulana आज़ाद के मुताबिक हिंदुस्तान या लंका में जो पैदावार चाय की होती है वह दरअसल नकली चाय की पत्ती है। दूसरी बात यह है कि चाय सादा होनी चाहिए, यानी उसमें दूध नहीं डाला जाना चाहिए। तीसरी बात यह है कि चाय में शक्कर बराए नाम डाला जाना चाहिए, बल्कि अगर शक्कर डाला ही नहीं जाए तो ज़्यादा बेहतर है। ये है Maulana आज़ाद की चाय की खसूसियत, यानी कि Maulana आज़ाद जो है ना उनकी पसंदीदा चाय जिसकी वो खसूसियत यानी कि विशेषता बताए हैं वो ये है कि चाय का मतलब होता है चीन की चाय, यानी कि चीन की चाय जो है ना असल पैदावार है। और उसके बाद से चाय प-, चाय में सिर्फ चाय पत्ती होना चाहिए और पानी होना चाहिए। अगर चीनी डाला भी जाए तो सिर्फ नाम के लिए, अगर नहीं डाला जाए तो ज़्यादा बेहतर है। तो यही सारी बात है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है कि आज़ाद ने जेल के अहाते के किसी पुराने कब्र को देखने के बाद किन कैफियत का इजहार किया है। जवाब में लिखा गया है जेल के अहाते में किसी पुरानी कब्र को देखकर Maulana आज़ाद बहुत मुतासिर हुए थे। चुनांचे एक ख़त में ख़ुद फरमाते हैं कि जिस जेल में मैं कैद हूँ उसके अहाते में एक पुरानी कब्र है, यह तो नहीं मालूम यह किसकी कब्र है, लेकिन सैकड़ों बार इस कब्र को देखने के बाद फितरी तौर पर इस कब्र और कब्र वाले से एक निस्बत सी पैदा हो गई है। ठीक है, यानी कि एक संबंध, एक रिश्ता बन गया है। अब तो उसे बार बार देखने को जी चाहता है। गुज़श्ता शाम को जब मैंने इस कब्र को देखा तो देखता ही रह गया और दाखिली कैफियत यह पैदा हुई कि एक अरब शायर मुतम्मिम बिन नोवेरा का वह अरबी मरसिया याद आ गया जो उसने अपने भाई मालिक बिन नोवेरा के मौत पर लिखा था। ठीक है, तो ये हो गया आंसर। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि तीसरे ख़त को पढ़ते हुए Maulana आज़ाद के बेगम की कैसी तशबीह जो है ना उभरती है। तो देखिए यहाँ पर लिखा गया है तीसरे ख़त को पढ़ने के बाद Maulana आज़ाद के अहल, Maulana आज़ाद की अहलिया यानी कि उनकी वाइफ ज़ुलेखा बेगम की शख्सियत की जो तशबीह उभरती है वह इस तरह है कि ज़ुलेखा बेगम एक वफ़ादार, समझदार और सुलझी हुई ख़ातून थी। वह बीवी की हैसियत से Maulana आज़ाद को अपनी ज़ात से कोई तकलीफ़ नहीं पहुँचाना चाहती थी। यहाँ तक कि बिस्तर अलालत पर रहती थी तो जेल में Maulana आज़ाद को यही ख़त लिखती थी कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तशवीश की बात नहीं है। वह Maulana आज़ाद की सियासी मसरूफ़ियात पर नज़र ज़रूर रखती थी, लेकिन उसमें कभी दखल नहीं देती थी। यहाँ तक कि Maulana आज़ाद के अक़ायद व नज़रियात को भी उन्होंने बलाचो वचर बला उन्होंने बलाचू व एक मिनट, यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है, रुक जाएँ। यहाँ तक कि Maulana आज़ाद की अकायद व नज़रियात को, को भी उन्होंने बलाचू व चरा कबूल कर लिया था। ठीक है, मतलब कि उनकी सियासी पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स में वो रहते थे तो पॉलिटिक्स में वो ध्यान देती थी, उस पर नज़र तो रखती थी, लेकिन कभी उसमें दखल नहीं दिया करती थी। ठीक है, ये हो गया आंसर। अब यहाँ से तवील सवालात स्टार्ट हो रहा है। सबसे पहला सवाल है कि गालिब और Maulana आज़ाद का बहैसियत मकतूब निगार मुआजना कीजिए। चलिए देखते हैं गालिब और Maulana आज़ाद का। जवाब में लिखा गया है कि गालिब और Maulana आज़ाद के ख़ुतूत और मकतूब निगारी की तारीख़ का एक कीमती सरमाया है। जहाँ तक मिर्ज़ा गालिब और Maulana आज़ाद की मकतूब निगारी के मुआजना की बात है तो दोनों की मकतूब निगारी में कई असबाब की बिना पर नुमाया फ़र्क पाया जाता है। पहली बात तो यह है कि दोनों की मकतूब निगारी में ज़माने का फ़र्क है, यानी मिर्ज़ा गालिब जिस वक्त मकतूब निगारी कर रहे थे उस वक्त उर्दू ज़ुबान अपने फ़ितरी हालत में थी, इसलिए मिर्ज़ा गालिब के ख़ुतूत की ज़ुबान सादा, फ़ितरी और रवा थी, जबकि Maulana आज़ाद के ज़माने में उर्दू नस्र की ज़बान इर्तिक़ाई मराहिल तय कर चुकी थी, इसलिए आज़ाद के ख़ुतूत में ज़ुबान की सलासत देखी जा सकती है। Maulana आज़ाद की ज़ुबान गालिब के मुकाबले आलमाना थी और एक अदबी शान के हामिल थी। मिर्ज़ा गालिब के ख़ुतूत में मुकालमाती मुकालमाती अंदाज़ मिलता है और ऐसा महसूस होता है कि गोया आदमी सामने आमने सामने बैठ कर गुफ्तगू कर रहा हो, लेकिन Maulana आज़ाद का अंदाज़ तहरीर बयानिया था, यानी कि मिर्ज़ा गालिब का जो ख़ुतूत ख़त लिखने का अंदाज़ था वो मुकालमाती था, मतलब कि पढ़कर ऐसा लगता था कि आमने सामने बैठकर आदमी गुफ्तगू कर रहा हो। लेकिन मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का जो अंदाज़ था ख़त लिखने का वो तहरीर बयानिया था। मिर्ज़ा गालिब ने मकतूब मकतूब निगारी की रिवायती तर्ज को तर्क करके फ़ितरी अंदाज़ इख्तियार किया था, यानी अलक़ाब व आदाब के पुराने तरीके जिसमें मकतूब अलैह को उसके मर्तबा के मुताबिक अल्फाज से मुखातिब किया जाता था, इस तरीके को छोड़कर मिर्ज़ा गालिब ने कभी मियाँ, कभी मेरी जान, कभी मेरे जैसे फ़ितरी अल्फाज से अपने ख़ुतूत का आगाज़ करते थे। यह अलग बात है कि इस तर्ज के मिर्ज़ा गालिब ख़ुद बानी थे और और ख़ातिम भी। गालिब के बाद मकतूब निगारी के इस तर्ज को शर्फ़ कबूलियत नहीं मिल सकी, यानी कि किसी ने इस तर्ज की तक़लीद नहीं की, जबकि Maulana आज़ाद ने मकतूब निगारी के रिवायती तर्ज को अपनाया। गुबार ख़ातिर Maulana आज़ाद के ख़ुतूत का मजमुआ है जिसमें कम व बेश चौबीस ख़ुतूत ऐसे हैं जो उन्होंने अपने मुकर्रम दोस्त हबीबुर्रहमान ख़ां शेरवानी को लिखे थे। उसी तरह मिर्ज़ा गालिब ने भी अपने ख़ुतूत दोस्त अहबाब के नाम ही लिखे थे। फ़र्क सिर्फ़ इतना है कि गालिब के ख़ुतूत तकरीबन तादाद में नौ सौ है, लेकिन Maulana आज़ाद के ख़ुतूत की तादाद जो है ना वो कम है। एक बात जो दोनों की ख़ुतूत में कदर मुश्तरक है वह यह है कि दोनों ही ख़ुतूत ख़ुद नविश्त सवाना की हैसियत रखते हैं और मालूमात का एक गुंजनिया है। ठीक है, ये हो गया आंसर। दूसरा सवाल है कि अबुल कलाम आज़ाद के साहब तर्ज नसर निगार होने की दलीलों के साथ एक मुख्तसर मज़मून लिखिए। तो जवाब में लिखा गया है कि हिंदुस्तान के सियासी, अदबी और सहाफ़ती तारीख़ में Maulana आज़ाद की ख़िदमात नाकाबिल फ़रामोश हैं। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की शख्सियत मुख्तलिफ़ जिहात की हामिल थी, यानी मौलाना आज़ाद बैक वक्त माहिर सियासत दाँ, कहना मश्क सहाफ़ी और एक मुफस्सिर मुफस्सिर कुरान, मुतबहर आलम दीन और एक साहब तर्ज नसर निगार भी थे। मौलाना आज़ाद सिर्फ़ सियासत और ख़िताबत ख़िताबत के ही एक मिनट। मौलाना आज़ाद सिर्फ़ सियासत और ख़िताबत के ही मर्द मैदान नहीं थे, बल्कि उन्होंने मुतअद्दिद तसानीफ़ यादगार भी छोड़ी है, जैसे तज़किरा जो ख़ुद नविश्त सवाना है, तर्जुमानुल कुरान की तफ़सीर तीन जिल्दों में है, इंडिया वंस फ्रीडम जो मुतअल्लिक़ा अहद के सियासत के मौज़ू पर है, और गुबार ख़ातिर जो उनकी ख़ुतूत का मजमुआ है, जिनके बदौलत मौलाना आज़ाद एक साहब तर्ज अदीब और मुनफ़रिद नसर निगार तस्लीम किए जाते हैं। उनके ख़ुतूत और मज़ामीन के मुतअद्दिद मजमूए भी शाये हो चुके हैं। मौलाना आज़ाद के इन ख़ुतूत के ज़ुबान पर गौर कीजिए तो उसकी दिलकशी और दिल आवेज़ी हमें अपनी तरफ खींचती है। अल्फाज नहायत सादा और रवां हैं। अरबी और फ़ारसी की तराकीब से बहर तौर गुरेज़ की कोशिश की गई है, लेकिन गुफ्तगू का ऐसा सलीका है जिसमें फ़लसफ़ा तराज़ी, नीम रोमानी कैफ़ियत, आलमाना तौर तरीके और रफ़ीक मसाइल में एक मिनट एक मिनट आलमाना मसाइल में पराज़ मंतिक़ बातचीत का अंदाज़ और रवानी व शगुफ़्तगी के अलावा बयान के एक अनोखेपन के साथ मौलाना आज़ाद बनफ्स नफ़ीस मौजूद नज़र आते हैं। इसलिए गुबार ख़ातिर उर्दू के अपने तर्ज़ की वाहिद किताब की हैसियत से यादगार रखी जाएगी, जो कि मौलाना आज़ाद की ज़बान ज़बानदानी, नसर निगारी और उसलूब का बेहतरीन नमूना है। तीसरा सवाल है कि इस उम्र पर रोशनी डालिए कि यह ख़ुतूत आखिरकार क्यों सदी मुकर्रम तक तहरीरी शक्ल में नहीं पहुँचाते जा सकते। ते नहीं रहे, पहुँचाए, यहाँ पर ए रहेगा, नहीं पहुँचाए जा सकते। इस पर आप लोगों को रोशनी मतलब डालना है कि आखिर क्यों क्यों सदीक मुकर्रम तक, यानी कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद अपने दोस्त सदीक मुकर्रम जिसको कहते हैं, उन तक, उनके लिए ख़त लिखी थी तो क्यों नहीं पहुंचाया जा सका? ठीक है, जवाब में देखिए लिखा गया है कि Maulana आज़ाद ने अहमदनगर और रांची जेल से जितने ख़ुतूत लिखे वह सब उनके सदीक मुकर्रम मौलाना हबीबुर्रहमान ख़ां शेरवानी के नाम थे। यानी Maulana आज़ाद के ख़ुतूत के मकतूब अलैह हबीबुर्रहमान ख़ां शेरवानी थे, लेकिन यह तहरीरी शक्ल में मकतूब अलैह तक नहीं पहुँचाए जा सके। इसकी वजह यह है कि जिस ज़माने में यह ख़ुतूत लिखे गए थे वह हिंदुस्तान में एक सियासी अफरा तफरी का ज़माना था। आज़ादी की तहरीक ज़ोर व शोर से चल रही थी, उसके साथ भारत छोड़ो आंदोलन भी उसी ज़माने में चल रही थी। कांग्रेस के तमाम बड़े लीडर और बड़े लीडरान जेलों में बंद कर दिए गए थे, जहाँ तक मौलाना अबुल कलाम आज़ाद कई साल तक कैद व बंद रहे। उन पर तकरीर व तहरीर की सख्त पाबंदी थी, जेल से बाहर ख़ुतूत भेजने पर भी पाबंदी थी और उसी ज़माने में Maulana आज़ाद ने उन ख़ुतूत को ज़ब्त तहरीर में लाया। ज़ाहिर है कि मकतूब निगार कैद व बंद में मकतूब रहे जिस्मानी तौर पर आज़ाद, लेकिन ज़हनी तौर पर मुंतशिर और मफलूज। ऐसी हालत में मकतूब निगार के लिए ख़ुतूत मकतूब अलैह तक भेजना मुश्किल ही नहीं दुश्वार भी था। मुख्तसर यह है कि अबुल कलाम आज़ाद ने हिंदुस्तानी सियासत के इंतहाई नाजुक मोड़ पर गुबार ख़ातिर के ख़ुतूत लिखे। भारत छोड़ो तहरीक जो कि उन्नीस सौ बयालीस में हुआ था के दौरान उन किला के दौरान किला अहमदनगर में जेल की चहार दीवारी में कैद के दौरान अपनी तन्हाई को दूर करने के लिए उन्होंने अपने सदीक मुकर्रम यानी हबीबुर्रहमान ख़ां शेरवानी के नाम चौबीस ख़ुतूत लिखे। यह ख़ुतूत मज़कूरा बाला असबाब के बिना पर मकतूब अलैह के पास नहीं भेजे जा सके और रिहाई के बाद फ़ौरन उन ख़ुतूत की इशाअत का फ़ैसला हो गया। यह भी एक अहम वजह रही है कि इशाअत के बाद इन ख़ुतूत की हैसियत मख़तूतात की रह गई, इसलिए भी भेजना लाहासिल समझा गया सम, समझा गया होगा। मकतूब निगारी की तारीख़ में यह शायद पहली मिसाल थी कि जिसके नाम ख़ुतूत लिखे गए हों उसे मिलने और पढ़ने से पहले सारी दुनिया ने उस ख़त को पढ़ लिया। ठीक है, ये सबसे बड़ी बात थी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर है कि निसाब में शामिल ख़ुतूत की रोशनी में Maulana आज़ाद की सियासी ज़िंदगी की सरगर्मियों का नक्शा खींचिए। सियासी ज़िंदगी पॉलिटिक्स में, ठीक है, मतलब मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के बारे में लिखना है, मतलब रोशनी डालना है। जवाब में लिखा गया है कि Maulana आज़ाद की ज़िंदगी का एक अहम जहत सियासी भी था, सियासत यानी कि पॉलिटिक्स भी था, जिसमें उन्होंने नहायत और तंदही से हासिल।
हिस्सा लिया है, सॉरी हिस्सा लिया है और ज़िंदगी के आखिरी लम्हों तक वज़ीर तालीम हुकूमत हिंद की हैसियत से सरगर्म अमल रहे। Maulana आज़ाद की ख़ुतूत में उनकी सियासी सरगर्मियों का बरमला इज़हार तो नहीं हुआ है, लेकिन ख़ुतूत की बैनुल सतूर से उनकी सियासी सरगर्मियों का बख़ूबी अंदाज़ा होता है। ज़ाहिर है कि सियासी कैदी की हैसियत से जेल में रहना भी सियासी सरगर्मी का एक हिस्सा है। जेल में कैद के दौरान उन कैद के दौरान भी Maulana आज़ाद कांग्रेस के सदर थे और जेल से ही कांग्रेस की रहनुमाई किया करते थे। उन्नीस सौ सोलह से लेकर उन्नीस सौ बीस तक मौलाना तकरीबन चौवालीस महीने रांची में नज़रबंद रहे। नज़रबंदी से रिहाई के बाद Maulana आज़ाद उन्नीस सौ बीस में गांधी जी के तलब पर कांग्रेस और खिलाफत तहरीक के मुश्तरका इजलास में शरीक हुए और फिर सियासी ज़िंदगी से वह कभी अलग नहीं रह सके। उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में Maulana आज़ाद सिर्फ पैंतीस साल की उम्र में ऑल इंडिया कांग्रेस के सदर मुंतखब हुए। शायद इससे पहले उस उम्र में कोई कांग्रेस की सदारत तक नहीं पहुंचा था। फिर उन्नीस सौ चालीस से लेकर छियालीस के दौरान मुसलसल छः सालों तक वह कांग्रेस के सदर रहे। इतने दिनों तक मुसलसल कांग्रेस के सदारत भी किसी एक शख्स के हिस्से में नहीं आई थी। Maulana आज़ाद की सदारत के दौरान ही भारत छोड़ो तहरीक और कैबिनेट मिशन के वाक़यात हुए। Maulana आज़ाद हिंदुस्तान के पहले वज़ीर तालीम बनाए गए और अपनी वफ़ात बाईस फरवरी उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी तक वह उस अहद पर कायम रहे। पाँचवा सवाल है कि तीनों ख़ुतूत की अलग तलख़ीस तैयार कीजिए। जवाब में लिखा गया है, गुबार ख़ातिर के ज़ेर निसाब ख़ुतूत में पहले ख़त से यह ज़ाहिर होता है कि मजाज़ की ऐसी इनफरादियत पसंदी किस तरह उनकी शख्सियत में सरायत कर गई और बचपन से ही वह किस तरह आम बच्चों के अंदाज़ में नहीं जीते थे। सुबह का वक्त और चाय का साथ Maulana आज़ाद को नहायत मरग़ूब था। पहले ख़त को पढ़ने से साफ़ अंदाज़ा होता है कि चौवन साल की उम्र में Maulana आज़ाद जेल की तन्हाई में अपनी गुज़श्ता ज़िंदगी के हर छोटे बड़े मामलात ख़ुसूसन ज़हनी नशो नुमा पर एक तायराना निगाह डाल रहे हैं। यह ख़त एक तरह से Maulana आज़ाद की ज़िंदगी का एक लिखा एक लेखा जोखा है। दूसरे ख़त में Maulana आज़ाद अपनी चाय नोशी के ज़िक्र के साथ उसकी किस्मों और मुख्तलिफ़ मुल्कों में उसके पीने के अंदाज़ व तग़य्युर को मौज़ू बनाते बनाते हैं। चाय नोशी से रग़बत अपनी जगह है, लेकिन चाय के ताल्लुक़ से अच्छी ख़ासी मालूमात रखना और एक दिलपसंदी के साथ कागज़ के सफ़े पर उतार देना उनका बड़ा अदबी कारनामा है। Maulana आज़ाद ने चाय जैसे मामूली मौज़ू पर नहायत सराहत के साथ इस तरह अपनी बातें पेश की हैं कि ख़त की कई सफ़ात बामक़सद अंदाज़ में तमाम हो जाते हैं और सिलसिला ख़याल कायम रहता है। जैसे Maulana आज़ाद की चाय नोशी एक तिलस्मी कैफ़ियत पैदा करती है, उसी तरह यह ख़त एक जादुई दुनिया की सैर कराता है। गुबार खातिर से जो तीसरा ख़त निसाब में शामिल है, वह मौज़ूआती एतबार से नहायत अहम है। Maulana आज़ाद की अहलिया मोहतरमा ज़ुलेख़ा बेगम की वफ़ात किला अहमद नगर की असीरी के दौरान हुई थी। उनकी मौत के बाद ही Maulana आज़ाद कलकत्ता जा सकें। यह ख़त कलकत्ता से वापस पर सुपुर्द कलम हुआ। इस ख़त के जुमलों से अंदाज़ अंदाज़ा होता है कि Maulana आज़ाद की शख्सियत कितनी नरम और पिघलने वाली है। अनानियत और मजाज की तंदी यहाँ भी कम नहीं है, लेकिन थोड़ी से थोड़े से अल्फाज में और ज़्यादा से ज़्यादा बैनुल सुतूर में एक तड़पते हुए बेकस और बेबस नामर नामुराद और दुखी इंसान की तरह वह दिखाई देते हैं। Maulana आज़ाद की शख्सियत का यह ऐसा पहलू है जो पहले कभी सामने नहीं आ सका। यह ख़त जब ख़त्म होता है उस वक्त वक्त उस वक्त रक्त आमेज़ की कैफियत तारी हो जाती है। गुबार खातुर से गुबार खातिर सॉरी गुबार खातिर से एक खुतूत गुबार खातिर जो है ना गुबार खातिर के खुतूत से इक़्तिबासात की तशरीह, यानी कि जितना भी इक़्तिबास यानी कि छोटा सा अंश देकर क्वेश्चन पूछा गया है आप लोगों के एग्ज़ाम में, वो सारे इक़्तिबास यानी कि गुबार खातिर इस पूरे चैप्टर से इक़्तिबास उठाकर यहाँ पर दे दिया गया और उसकी तशरीह की गई है। और क्वेश्चन इसी तरीके से पूछा जाता है कि दर्ज ज़ैल इक़्तिबासात की तशरीह सियाक व सबाक के साथ कीजिए या फिर सियाक व सबाक के हवाले से कीजिए, यानी कि आगे पीछे की बातों को ध्यान में रखते हुए इस इक़्तिबास की तशरीह करना है कि इसके आगे पीछे क्या क्या बातें बताई गई हैं, पूरा आप लोगों को तशरीह कर देना है। तो पहला इक़्तिबास क्या है? मेरी दुकान सुखन में एक ही तरह के जिन्स नहीं रहती, लेकिन आपके लिए कुछ निकालता हूँ तो एहतियात की छलनी में अच्छी तरह छान लिया करता हूँ कि किसी तरह की सियासी मिलावट बाकी ना रहे। अब इसके ज़रिए जो है ना इसका तशरीह करना है, इसके आगे पीछे की बातों को लिख कर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद क्या बताने की कोशिश की है ये आप लोगों को लिख कर बताना है। तो देखिए तशरीह किया गया है कि पेश नज़र इक़्तिबास गुबार खातिर के ज़ेर निसाब ख़ुतूत में पहले ख़त से माख़ूज़ है और ख़त का आखिरी पैराग्राफ है। इक़्तिबास के इस हिस्से में Maulana आज़ाद ने पहले मकतूब अलैह सदीक़ मुकर्रम को बराह रास्त मुखातिब करके कहना चाहते हैं कि मैं आपके ख़ुतूत में जो कुछ लिखता हूँ वह एक सियासी लीडर की हैसियत से नहीं बल्कि एक मुखलिस दोस्त की हैसियत से लिखता हूँ। चुनांचा फरमाते हैं कि मेरे अदबी व अलमी ज़ख़ीरा और दिल की दुनिया में हर किस्म के ज़ौक़ के लोग के लिए इन सामान तस्कीनें मौजूद है, लेकिन जब मैं आपको एक मुखलिस दोस्त की हैसियत में ख़त लिखता हूँ तो बहुत सोच समझ कर लिखता हूँ कि आपके ज़ौक़ के मुताबिक हो। तमाम जुमलों और ख़यालात को एहतियात की छलनी में छान कर वही अल्फाज व जुमले इस्तेमाल करता हूँ जो आपके हस्ब हाल हो, और यह भी ख़याल और एहतियात रखता हूँ कि उन जुमलों में सियासी ख़यालात की कोई आमेज़िश ना हो, यानी कि सियासी मिलावट ना हो। ठीक है। दूसरा इक़्तिबास जो इसी चैप्टर से, इक़्तिबास का मतलब क्या होता है, छोटा सा अंश टुकड़ा जो इसी चैप्टर से उठाकर दो चार लाइन दिया गया था, आप लोगों के एग्ज़ाम में पूछा गया था, वो यहाँ पर देखिए दिया गया है कि यहाँ अहाते के अंदर एक पुरानी कब्र है, नहीं मालूम यह किसकी है। जब से आया हूँ सैकड़ों मरतबा इस पर नज़र पड़ चुकी है। अब इसे देखता हूँ तो ऐसा महसूस होने लगता है जैसे एक नए तरह का अंश इससे तबीयत इससे तबीयत को पैदा हो गया है। कल शाम को देर तक उसे देखता रहा और मुतम्मिम बिन नवेरा का मरसिया जो उसने अपने भाई मालिक की मौत पर लिखा था, बेइख्तियार याद आ गया। बस इसी का तशरीह कर देना है। देखिए, तशरीह कर दिया गया है कि पेश नज़र इकतबास Maulana आज़ाद के तीसरे ख़त के आखिरी पैराग्राफ से माख़ूज़ है। इस इकतबास में एक तरह से Maulana आज़ाद ने अपनी बीवी ज़ुलेखा बेगम की मौत का गोया नसरी मरसिया बयान कर दिया है। इस इकतबास के पस मंज़र में ज़ुलेखा बेगम से Maulana आज़ाद की जुदाई के जज्बात हैं। ख़त में ज़ुलेखा बेगम की मौत और उनसे अपनी तवील रफ़ाकत का तज़किरा करते हुए इस इकतबास पर आकर ख़त को ख़त्म कर दिया गया है। पुरानी कब्र का तज़किरा गोया अलामत है ज़ुलेखा बेगम की कब्र का कि जिसको देखकर Maulana आज़ाद को ज़ुलेखा बेगम की याद शिद्दत से आने लगती है और कब्र से इंसियत का मतलब ज़ुलेखा बेगम से देरीना मोहब्बत का इजहार है। चुनांचा कब्र का तज़किरा करते हुए एक मशहूर अरबी मरसिया निगार मुतम्मिम बिन नवेरा के एक मरसिया का तज़किरा करते हैं जो जो दूर फ़ारूक़ी का मशहूर मरसिया निगार नुमा और अपने भाई मालिक बिन नवेरा की मौत पर एक पुरअसर मरसिया लिखा था जो बहुत मशहूर हुआ। तीसरा इकतबास जो गुबार ख़ातिर से ही लिया गया है, मतलब इसी चैप्टर से इकतबास उठाया गया है, वो ये है कि एक मुद्दत से जिस चीनी चाय का आदी हूँ वह वाइट जासमीन कहलाती है, यानी यास्मीन सफ़ेद या ठेठ उर्दू में यूँ कहिए कि गोरी चंबेली। इसकी खुशबू जिस कदर लतीफ़ है उतना ही कैफ़ व तंद व तेज़। रंगत की निस्बत क्या कहूँ, लोगों ने आतिश सयाल की ताबीर से काम लिया है, लेकिन आग का तख़य्युल फिर अर्ज़ी है और इस चाय की अलवियत कुछ और चाहती है। मैं सूरज की किरणों को मुट्ठी में बंद करने की कोशिश करता हूँ और कहता हूँ, यूँ समझिए जैसे किसी ने सूरज की किरणें हल करके बल्लौर बल्लोरियन फंजान में घोल दी हों। ठीक है, तो इसका आप लोगों को तशरीह कर देना है। देखिए लिखा गया है कि पेश नज़र इकतबास गुबार ख़ातिर के ज़ेर निसाब ख़ुतूत में दूसरे ख़त से माख़ूज़ है और यह ख़त के दरमियान का इकतबास है। इस ख़त में अमूमन चाय और उसके तमाम अक़साम और चाय नोशी के ज़ौक़ और उसके तमाम मुताल्लुकात पर Maulana आज़ाद ने तफ़सील से रोशनी डाला है और ख़ुसूस और ख़ुसूसन इस इकतबास में Maulana आज़ाद ने अपनी पसंदीदा चाय के तमाम ख़ुसूसियात बयान किए हैं। चुनांचे फ़रमाते हैं कि मैं मुल्क चीन के जिस चाय का एक मुद्दत से आदी रहा हूँ वह दरअसल वाइट जासमीन है या सफ़ेद या फिर सफ़ेद यास्मीन होता है, जिसे रोज़मर्रा की उर्दू में गोरी चंबेली भी कहते हैं। इस चाय की खुशबू जिस कदर लतीफ़ है उसी कदर इसकी कैफ़ियत तेज़ व तंद भी है। जहाँ तक इसके रंग की बात है तो इसे आतिश सयाल का नाम दिया जाता है, लेकिन आग का तसव्वुर तो ज़मीनी है। चाय की बुलंदी कुछ और ना, कुछ और नाम चाहती है, लेकिन इसकी मिसाल ऐसी है कि मैं सूरज की किरणों को मुट्ठी में बंद करना चाहता हूँ और यह कहता हूँ जैसे सूरज की किरणें की, कि सूरज की किरणें किसी ने साफ़ शफ़ाफ़ चाय की प्याली में डाल दी है। ठीक है, तो ये हो गया इसका आंसर। अब नेक्स्ट चैप्टर का क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। देखिए सबसे पहले मुख्तसर सवालात है, उसके बाद से तवील सवालात होगा, उसके बाद से कंप्लीट हो जाने वाला है। तो आप लोग वीडियो में बने रहें, सारा क्वेश्चन आंसर आप लोग को कंप्लीट करना है। और हाँ, अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं है तो नहीं, लाइक नहीं किया तो फटाफट लाइक कर दे और शेयर कर दे जितना ज़्यादा हो सके। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं तो नो डाउट चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। चलिए अब हम लोग मुख्तसर सवालात को करते हैं। देखिए सबसे पहला सवाल है कि दर्ज ज़ैल इक़्तिबासात, दर्ज ज़ैल इक़्तिबास को पढ़िए और उसकी रोशनी में पूछे गए सवालों के जवाब दीजिए। ये इक़्तिबास दिया गया है कि सुबह तक ढल के कोई हर्फ़ वफ़ा आएगा, इश्क आएगा, बसद लफ्ज़ से पा आएगा। ठीक है, नज़रें झुक जाएंगी, दिल धड़केंगे, लब कांपेंगे, दिल धड़केंगे, लब कांपेंगे, खामोशी बोसे लब बन के महक जाएंगी, सिर्फ गुंचों के चटकने की सदा आएगी। ये इक़्तिबास उठा लिया गया है। ठीक है, अब इसका इससे रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है। कुछ देखिए दो क्वेश्चन पूछा गया है और इसका आंसर आप लोग को देख देना है। सबसे पहला सवाल क्या है कि हर्फ़ वफ़ा से आप क्या समझते हैं और यह कब और किस तरह आएगा। तो हर्फ़ वफ़ा से मुराद मोहब्बत है। यह हर्फ़ वफ़ा सुबह तक ढलने के बाद आएगा और उसकी कैफ़ियत यह होगी कि यह ऐश बनकर आएगा। जब आएगा तो निगाहें झुक जाएंगी, दिल धड़कने लगेंगी और होंठ कांपने लगेंगे। ठीक है, दूसरा सवाल इसी से पूछा गया है कि इश्क किस तरह आएगा, लग़ज़िश पा के मानी क्या है। तो लग़ज़िश पा के मानी है लड़खड़ाते हुए पाँव के साथ, लड़खड़ाते हुए पाँव के साथ, यानी कि इश्क भी इसी लड़खड़ाते हुए पाँव के साथ आएगा। होठ कांपते, दल दिल धड़कते हुए, नज़रें झुकाए हुए इश्क आएगा और उसी वक्त खामोशी और सकूत ऐसी होगी कि गुंचों के चटने चटकने की आवाज़ साफ साफ सुनाई देगी। तो ये हो गया आंसर। दूसरा सवाल है कि नज़्म गुफ्तगू का खुलासा, मुख्तसर खुलासा करना है, यानी कि शॉर्ट में मतलब नज़्म गुफ्तगू में आखिर क्या बताया गया है वो आप लोगों को लिख देना है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि ज़ेर निसाब नज़्म गुफ्तगू के खालिक सरदार जाफ़री है, यानी कि अली सरदार जाफ़री है। यह नज़्म उन्होंने हिंद व पाक के मसाइल के पस मंज़र में लिखी है और दोनों मुल्कों के दरमियान पैदा होने वाले मसाइल से निजात की तरकीब भी बताई है। शायर दोनों मुल्कों की तारीख़ से भी वाकिफ़ है, इसलिए उन्होंने दोनों मुल्कों के हुक्मरानों को मशवरा दिया है कि इन मसाइल का हल गुफ्तगू के ज़रिए ढूंढा जाना चाहिए। गुफ्तगू एक ऐसी चीज़ है जिससे दुनिया के बड़े बड़े मसाइल आसानी से हल हो जाते हैं। शायर को भी हिंद व पाक के मसाइल का हल गुफ्तगू में ही नज़र आता है, इसलिए वह चाहता है कि दोनों ममालिक के दरमियान एक ऐसी मुलाकात हो जो इतनी तवील हो कि दोनों ममालिक के आपसी मसाइल और दुश्मनी आखिर ख़त्म कर दे। ठीक है, तो ये हो गया आंसर। तीसरा सवाल है कि दर्ज ज़ैल इक़्तिबास की तशरीह अपनी ज़ुबान में करें, यानी कि यहाँ पर दे दिया गया है जो नज़्म है गुफ्तगू, उसी से दो तीन चार लाइन यहाँ पर उठा कर दिया गया है और फिर इसका आप लोगों को तशरीह करना है अपनी ज़ुबान में, यानी कि अपनी भाषा में। तो देखिए यहाँ पर ऑलरेडी तशरीह कर दिया गया है। और ये इक़्तिबास क्या है, तो देखिए, हाथ में हाथ लिए सारा जहाँ साथ लिए, तोहफ़े दर्द लिए प्यार की सौगात लिए, रे गुज़ारों से अदावत के गुज़र जाएंगे, खून के दरियाओं से हम पार उतर जाएंगे। इसका मतलब क्या हुआ, बस वही लिख देना है, उसी को तो कहते हैं तशरीह करना। तो देखिए यहाँ पर तशरीह किया गया है कि मंदरजा ज़ैल मंदरजा बाला इक़्तिबास सरदार जाफ़री यानी कि अली सरदार जाफ़री के ज़ेर निसाब नज़्म गुफ्तगू से माख़ूज़ है, यानी कि गुफ्तगू से लिया गया है। यह नज़्म दरअसल हिंद व पाक के मसाइल के पस मंज़र में लिखी गई है। इस इक़्तिबास में सरदार जाफ़री ने आपसी मसाइल के हल के लिए दोनों मुल्कों के दरमियान मसाला मुसालहाना गुफ्तगू के गुफ्तगू की मंज़रकशी की गई मंज़रकशी की है। चुनांचा शायर फरमाते हैं कि दोनों मुल्कों के हुक्मरान जब एक दूसरे से मसाइल के हल के लिए गुफ्तगू करेंगे तो उससे बैनुल अक़वामी अमन को भी फ़रोग़ मिलेगा। दोस्ती का हाथ इस तरह बढ़ाया जाए कि दर्द का तोहफ़ा और प्यार की सौगात साथ में हो, मोहब्बत का जज्बा ऐसा हो कि दुश्मनी के रेगुज़ारों से साफ बच कर निकल जाए और खून के दरियाओं को पार करके एक दूसरे से भाई भाई की तरह मिल जाए। ठीक है, तो ये हो गया इसका तशरीह। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तवील सवालात यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन, तो लॉन्ग आंसर भी होगा। तो सबसे पहला सवाल है कि नज़्म गुफ्तगू में शायर की किन शायर किन ख़यालात का इजहार किया गया इजहार किया, यानी कि नज़्म ये जो गुफ्तगू है ये कविता, इसमें शायर जो है किन ख़यालात का इजहार किया है, यही आप लोगों को बताना है। तो जवाब में देखिए लिखा गया है कि ज़ेर निसाब नज़्म गुफ्तगू में शायर ने हिंद व पाक दोस्ती के मौजू पर इजहार ख़याल किया है। हिंदुस्तान और पाकिस्तान एक दूसरे के पड़ोसी मुल्क हैं, लेकिन दोनों मुल्कों के दरमियान हमेशा कशीदगी बरकरार रहती है। उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी से पहले हिंद और पाक दोनों मुल्क एक ही थे और हुकूमत बरतानिया के ग़ुलाम थे। दोनों मुल्क के अवाम ने मिलकर एक साथ आज़ादी की जंग लड़ी और अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से आज़ादी हासिल किया। आज़ादी तो मिल गई, मगर आज़ादी के साथ मुल्क के तकसीम की मुसीबत भी साथ लाई। अब तक हिंदू हिंद हिंदू मुसलमान दो बड़ी कौमें हिंदुस्तान में मिलजुल कर रहती आई थी। दोनों कौमों के दरमियान दुश्मनी हो गई, जिसके नतीजे में एक ही मुल्क हिंदुस्तान जो दो जोग्राफियाई ख़तों में तकसीम हो गया। एक का नाम हिंदुस्तान बाकी रहा और दूसरे का नाम पाकिस्तान हुआ और इस तरह दोनों ममालिक एक दूसरे के दुश्मन हो गए। ठीक है, शायर इन तमाम सियासी और तारीख़ी पस मंज़र से वाक़फ़ियत रखता है, इसलिए शायर ने दो मुल्कों के इन मसाइल का हल गुफ्तगू के ज़रिए करने का मशवरा दिया है। शायर के ख़याल में गुफ्तगू एक ऐसी चीज़ है जिससे दुनिया के बड़े बड़े मसाइल को हल किया जा सकता है। शायर को हिंद व पाक के मसाइल का हल भी गुफ्तगू के ज़रिए ही नज़र आता है, इसलिए वह चाहता है कि दोनों ममालिक के दर हुक्मरानों के ज़रिए गुफ्तगू का एक ऐसा सिलसिला शुरू किया जाए जो उस वक्त तक ख़त्म ना हो जब तक दोनों मुल्कों के मसाइल हल ना हो जाए। शायर की यह ख्वाहिश है कि जितना जल्द मुमकिन हो सके हिंद व पाक के दरमियान मसालहत की गुफ्तगू का आगाज़ हो जाए ताकि बरसग़ीर हिंद व पाक में अमन व अमान कायम हो जाए। ठीक है, ये हो गया आंसर। दूसरा सवाल है कि नज़्म गुफ्तगू के शायराना खूबियों को वाज़ेह कीजिए। शायराना खूबी यानी कि विशेषता को बताना है आप लोगों को। तो जवाब में देखिए लिखा गया है कि नज़्म शायरी की एक अहम सिन्फ़ है। किसी एक मौजू को मरकज़ बनाकर नज़्म की तख्लीक की जाती है। गज़ल में हर शेर मौजू और ख़्याल के एतबार से अलादा होता है, लेकिन नज़्म में किसी एक ख़्याल को ही मरकज़ियत हासिल होती है। नज़्म गुफ्तगू सरदार जाफ़री की बेहतरीन नज़्मों में से एक है। इस नज़्म को उन्होंने हिंद और पाक की दोस्ती के नाम मंसूब किया है और नज़्म में उन्होंने मुल्क के दरमियान पैदा होने वाले मसाइल से निजात की तरकीब बताई है। नज़मों की साख्त को अदब की ज़ुबान में हैयत कहते हैं। ज़ेर निसाब नज़्म गुफ्तगू हैयत के एतबार से आज़ाद नज़्म है। यह नज़्म दरअसल हिंद व पाक के अवाम को, अवाम के नाम एक पैगाम है, जिसमें शायर ने गुफ्तगू को अलामत के तौर पर इस्तेमाल किया है। इस नज़्म में शायर ने यह पैगाम दिया है कि कल तक जो हम एक दूसरे पर तंज़ करते थे, जहर घोला करते थे, एक दूसरे को टेढ़ी तिरछी नज़रें निगाह से देखते थे, आज उन गिले शिकवों को मिटाकर एक साथ मिलकर बैठकर गुफ्तगू करने की ज़रूरत है। कल तक जो हम एक दूसरे को पत्थर मारा करते थे, आज उन हाथों से दोस्ती का हाथ थाम लेना बेहतर है। इन सादा से इन सादा से अलामती अल्फाज में शायर ने गुफ्तगू के ज़रिए दोस्ती का पैगाम दिया है। ये हो गया आंसर। तीसरा सवाल है कि सरदार जाफ़री की शायरान शायरी पर अली सरदार जाफ़री की शायरी से अपनी वाकफ़ियत का इजहार करें। तो देखिए लिखा गया है कि जदीद उर्दू शायरी में सरदार जाफ़री की शख्सियत मोहताज तारुफ़ नहीं है। जदीद नज़्म निगार की हैसियत से उन्होंने अपनी एक शनाख्त बना ली है। सरदार जाफ़री का शुमार तरक्की पसंद तहरीक के मेमारों में होता है। आज़ादी के बाद जब सज्जाद ज़हीर पाकिस्तान चले गए, तब सरदार जाफ़री को अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन का जनरल सेक्रेटरी बनाया गया।
सरदार जाफ़री ने यूँ तो अपनी अदबी ज़िंदगी का आगाज़ अफ़साना निगारी से शुरू किया और उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में उनके अफ़सानों का मजमुआ मंजिल शाये हुआ, लेकिन उसी ज़माने में वह शायर की तरफ़ मुतवज्जह हो गए, शायरी की तरफ़ मुतवज्जह हो गए और फिर पीछे मुड़ कर नहीं देखा। परवाज़, खून की लकीर, पत्थर की दीवार, एक ख्वाब और, पैराहन और लहू पुकारता है उनकी अहम शेरी मजमू हैं, यानी कि शेर व शायरी की किताबें हैं। एशिया जाग उठा और नई दुनिया को सलाम उनकी तवील नज़में हैं जिनसे सरदार जाफ़री की शायराना पुख्तगी का पता चलता है। शायरी में सरदार जाफ़री ने पाबंदी और आज़ाद दोनों तरह की नज़्म, पाबंद और आज़ाद दोनों तरह की नज़में कही हैं, लेकिन आज़ाद नज़्म की साख्त उन्हें ज़्यादा मरगूब है और इस हैसियत से, इस हैसियत में उन्होंने बेहतरीन शायरी का सरमाया यादगार छोड़ा है। उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में तरक्की पसंद तहरीक के आगाज़ के साथ जहाँ शेर व अदब की बुनियाद ज़मीन में वाज़ेह तब्दीलियाँ रूनुमा हुई, वहीं उर्दू नज़्म ने भी एक नई करवट ली। इसी ज़माने में आज़ाद नज़्म और मुहर्ररा नज़्म की बहुत ज़्यादा तरक्की हुई, नज़में भी मकबूल होने लगी। सरदार जाफ़री ने दीगर तरक्की पसंद शुअरा के साथ मिलकर तरक्की पसंद नज़्म गोई की रिवायतों को आगे बढ़ाया और एशिया के तरक्की पसंद शुअरा में अपनी पहचान बनाई। ये हो गया आंसर।
तो फाइनली आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का जो दो चैप्टर था, चैप्टर नंबर नाइन और टेन, इन दोनों चैप्टर का क्वेश्चन आंसर कंप्लीट कर लिए। आई होप आप लोगों को हर एक क्वेश्चन का आंसर समझ में आया होगा। किसी भी तरह का डाउट है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो अगले वीडियो में मैं उस कंफ्यूजन को, उस डाउट को क्लियर कर दूँ। बाकी जो कुछ भी समझाया गया है समझ में आया है, वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दे फटाफट, अभी तक लाइक नहीं किए तो। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को शेयर करना है, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। ठीक है, तो चलिए फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।